Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे कि तेज बुखार होने के बावजूद Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Ilahi Khan जी ने दमदार और बेबाक इंटरव्यू दिया pakistan के मशहूर पत्रकार शोएब चौधरी को। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपकी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
जिस सलमान खान की Lawrence Bishnoi से फट रही है, जो सलमान खान थरथर कांप रहा है, जो सलमान खान सिक्योरिटी की भीड़ में च, चल रहा है, जो सलमान खान बाहर तक नहीं निकल रहा है, जो सलमान खान दुबई से बुलेट प्रूफ एक गाड़ी मंगवाया है और उसी से थोड़ा बहुत निकल करके ट्रैवल कर रहा है, इसी सलमान खान से पप्पू यादव मिलने के लिए बॉम्बे चला गया और बॉम्बे में सलमान खान उससे मिला भी नहीं, पप्पू यादव से मिला भी नहीं। तो अब पप्पू यादव की क्या औकात है वो तो सबको समझ में आ चुका है। तो this is complete a fabricate story ताकि उसको जेड प्लस सिक्योरिटी मिल जाए, that's it, इसके अलावा कुछ भी नहीं।
लेकिन लेकिन पप्पू यादव की तरफ से एक स्टेटमेंट ये भी आई है कि जी मैंने सलमान खान को कॉल की और सलमान खान बिल्कुल ना डर है, बिल्कुल खौफ नहीं है, बिल्कुल भी कुछ डरे हुए नहीं और वो बिल्कुल जैसे कायम है बहादुरी के साथ, मैं भी वैसे ही बहादुरी के साथ रहूंगा। और साथ ही साथ बाबा सिद्दीकी के जो बेटे हैं उनके साथ भी मुलाकात हुई, ये सब चीजें हुई। क्या लगता है कि आपको लगता है कि अभी कुछ भी लोग, कोई भी लोग, मतलब जहां पे भी चाहे अपना फेम के लिए किसी भी मकसद के लिए Lawrence Bishnoi गैंग का नाम लें, बस ठीक है, उसको अपने आप को पॉपुलर करें, that's it,
देखिए हमारे Bharat में कुछ ऐसे नेता हैं जो खुद को पॉपुलर करने के लिए और लाइमलाइट में लाने के लिए औरत औरत को साड़ी खोल करके भी मारते हैं।
ट्रेंड में रह।
जी, असदुद्दीन ओवैसी उसी वक्त लाइमलाइट में आया और उसी वक्त वो एक आ, उसकी एक टीआरपी और पॉपुलैरिटी बढ़ी जब वो तस्लीमा नसरीन को साड़ी खोल करके मारा था और बहुत ही गंदे तरीके से लिटरली वर्बली मोलेस्ट करके तस्लीमा नसरीन को वो मारा था, जिसके वीडियोस उसने उड़ाने की कोशिश किया था, लेकिन अभी भी मेरे पास है। अब अ, असदुद्दीन ओवैसी के पास भी जेड प्लस सिक्योरिटी नहीं थी, पर असदुद्दीन ओवैसी ने भी एक बार हाईवे पर टोल टैक्स के पास अपने ऊपर अपनी गाड़ी पर गोली चला दिया था, चलवा दिया था, और उसके बाद फिर उसने गाना बजाना स्टार्ट किया और उसने जेड प्लस सिक्योरिटी अपना प्रोवाइड कर लिया। तो हमारे Bharat देश में जितने भी चवन्नी अठन्नी नेता हैं और जितने भी ये ठरकीबाज नेता हैं और जितने भी ये आग लगाने वाले नेता हैं जो धर्मों को लड़ाते हैं मजहब के साथ, वो लोग जेड प्लस सिक्योरिटी लेने के लिए और अपने आप को न्यूज में बनवाए रखने के लिए और सस्ती लोकप्रियता के लिए ये सारे काम करते रहते हैं, जिससे उनको दो चार दो चार दिन सस्ती लोकप्रियता भी मिल जाती है और फिर एक जेड प्लस सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर दिया जाता है। Lawrence Bishnoi से जस्टिन ट्रूडो डरता है, Lawrence Bishnoi से निज्जर और पन्नू के लोग डरते हैं, Lawrence Bishnoi से जसमित्ते डरता है, Lawrence Bishnoi का नाम सुन करके जस्टिन ट्रूडो पैंट में सुसु करता है। Who is this Pappu Yadav? कौन है ये पप्पू यादव? क्या नाम है? आप, आप, आ, Bharat में आकर के आप दिल्ली के लोगों से पूछिएगा पप्पू यादव, नहीं बता पाएंगे लोग आप किसके बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, लालू प्रसाद यादव को लोग जानते हैं और तब ज्यादा जानने लगे बच्चा बच्चा जब वो चारा घोटाला में जेल खट करके आया।
बिल्कुल प्रसाद यादव आई थिंक आप जी जी।
राबड़ी देवी को लोग जानते हैं, एक मिनट, राब, राबड़ी देवी को लोग जानते हैं, लालू प्रसाद की वाइफ को, क्योंकि वो गोईठा ठोकते ठोकते वो चीफ मिनिस्टर बन गई थी और वो पहली चीफ मिनिस्टर थी जो सिग्नेचर नहीं कर पाती थी, जो अंगूठा छाप देती थी। तो ये लोग इस कैटेगरी में आते हैं। और अब जो ये नया Bharat है, ये जो मोदी का Bharat है, ये डिजिटल Bharat है, ये शिक्षित Bharat है, ऐसे अभद्र जाहिल जपट आ, और बेहुदा बदतमीज नेता नेता अब लाइमलाइट में यही सब कुछ करके आते हैं, अपने काम से नहीं आते हैं। अब मुझे शोएब एक बात बताएं, आप इससे पहले क्या पप्पू यादव को जानते थे?
नहीं, लालू प्रसाद यादव को जानता था, आई थिंक वो आपके रेलवे के मिनिस्टर रहे हैं या कुछ ऐसे मेरे ख्याल से।
हाँ, हाँ, लेकिन पप्पू यादव को जानते थे? नहीं जानते थे।
नहीं।
हाँ, तो जान तो जान गए ना Lawrence Bishnoi का नाम लेने से।
<laughs> ये चीज है, बिल्कुल डेफिनेटली ये चीजें सामने आ रही है। अच्छा नाज़िया जी, थोड़ा सा मुझे बताइए, आ, जब ये वीडियो अपलोड होगी ऑलमोस्ट दिवाली और ये सारा फेस्टिवल स्टार्ट हो चुका होगा, India के मुसलमान खास तौर पे अगर मैं आपकी बात करूं, दिवाली आप कैसे सेलिब्रेट करेंगी? तबीयत तो आपकी ठीक नहीं है लेकिन फिर भी।
नहीं, तबीयत तो एक अदर साइड है, काम तो करना ही है, काम से तो पीछे नहीं हटना है। और आदरणीय प्रधानमंत्री अ, जिस हिसाब से एनर्जेटिकली वो काम करते हैं, उनको देख करके भी हमें बहुत अ, मतलब एक मार्गदर्शक मिलता है, एक बहुत अ, हमें एनर्जी मिलती है कि हम भी काम कर सकते हैं, चाहे तबीयत जैसी भी हो, चाहे हालात जैसे भी हो। ले अ, दिवाली अब जाहिर सी बात है शोएब कि मैं Bharat की पुत्री हूँ, मैं Bharat की बेटी हूँ, फुलझड़ी चलाएंगे, जलाएंगे और, और चरखी जलाएंगे, मिठाइयां बांटेंगे भी, मिठाइयां खाएंगे भी। और मैंने एक बहुत खूबसूरत आयोजन का इंतजाम किया है। मैं इस बार 5001 दिया जलवाने वाली हूँ और खुद भी जलाऊंगी, क्योंकि इस बार की दिवाली और भी ज्यादा अ, अ, खुशियों की दिवाली है, और भी ज्यादा बड़े उत्सव की दिवाली है, और भी ज्यादा बड़े जोश की दिवाली है, क्योंकि इस बार साढ़े पांच सौ साल के बाद पहली बार अ, भगवान राम अपने घर में स्थापित हैं और अ, अ, अयोध्या में एक बहुत बड़ा जश्न होने वाला है, क्योंकि भगवान राम के आने के बाद ये दूसरी दिवाली होगी जो उनकी उनके सामने में मनाई जाएगी। इसलिए इस दिवाली का की खुशियां जो है ये दोबाला होती है। इस दिवाली का महत्व जो है ये और भी ब्राइट और शाइन होता है। इस दिवाली का मतलब जो है वो और भी खूबसूरत होता है। इसलिए इस दिवाली में अ, और भी ज्यादा हम खुशियां मनाएंगे। और एक दो चीजें मैं जरूर क्लियर करना चाहूंगी शोएब, जो मुस्लिम समुदाय अ, हिंदुओं पर इल्जाम लगाता है। जैसे आप किसी मुसलमान से अगर बात करेंगे, Bharat के मुसलमान से, तो वो ये कहेगा कि अरे ये लोग तो दिवाली में जुआ खेलता है, ये लोग तो शराब पीता है, तो ये लोग तो दिवाली में पटाखे जलाता है। तो मैं उसको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये जो शराब पीना, जुआ खेलना, ये अ, अ, सनातन धर्म के ग्रंथों के हिसाब से इसमें कलयुग का निवास होता है। जुआ खेलना, शराब पीना, चोरी करना, किसी गैर स्त्री के साथ संपर्क करना, ये सारी चीजों में कलयुग का निवास होता है। तो ये भी एक इल्जाम है हमारे सनातनी भाइयों पर या हमारे सनातनी परिवार पर, हिंदू हिंदू परिवार पर, कि वो लोग दीपावली में जुआ खेलते हैं या शराब पीते हैं। बिल्कुल भी नहीं। माला जाप करते हैं, पूरी पूरी रात दिया जलाते हैं और पूरी पूरी रात लोगों में, गरीबों में मिठाइयां और गिफ्ट्स बांटते हैं और अपने रिश्तेदारों में गिफ्ट्स बांटते हैं। पूरे पूरे रात में रात में पूजा आराधना और यज्ञ होता है। लेकिन मुसलमानों ने इनको डिफेम करने के लिए और इनको मलाइन करने के लिए, इनके धर्मों को आघात पहुंचाने के लिए, इनके जज्बात को आघात पहुंचाने के लिए ये सारे इल्जामात लगाने की कोशिश किया है। अब जैसे हमारे अल कुरान में शोएब, जो चीजें सख्त मना है हम उसको नहीं करते, नहीं करते हैं ना। हम मजार, मैं तो मजार नहीं जाती हूँ, मुझे आपका नहीं पता।
सही है। मैं भी
हमारे अल कुरान में मना है तो मैं मजार नहीं जाती हूँ।
बिल्कुल।
हमारे अल कुरान में फिरका परस्ती मना है। मैं ऊंच नीच जात पात मैं नहीं मानती भाई, मुझे तो ये सब चीजों से बहुत बुरा लगता है। तो जो चीज हमारे अल कुरान में मना है मैं बिल्कुल वो काम नहीं करती हूँ और मैं अल कुरान के अलावा किसी भी किताब को नहीं मानती हूँ। तो उसी तरीके से जो कट्टर हिंदू होते हैं वो अपने वेदों, ग्रंथों और श्लोक के बाहर कभी नहीं जा सकते हैं। तो इस- जिन चीजों में कलयुग का निवास होता है वो कभी भी सनातनी कर ही नहीं सकते हैं। अब दूसरी चीज आती है कि अभी सलमान खान पे बात हो रही थी आपकी, तो अभी।
जी जी, उस पे मैं एक चीज पहले क्लियर करना चाहूंगा, सलमान खान की तरफ आएंगे क्योंकि ये बहुत जबरदस्त आपने बात की है। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूं कि लाइक हमारे इधर ईद होती है, आपके वहां का आइडिया नहीं, आप कमेंट देखने वाले कमेंट बॉक्स में बता सकती हैं, नादिया जी आप भी बता सकती हैं। हमारे इधर ईद होती है तो बहुत से मुसलमानों को, मतलब बहुत से लोगों को मैं जानता हूँ जो ईद में मतलब ये सेलिब्रेशन के तौर पे ड्रिंक करते हैं या कुछ ऐसा करते हैं। इवन कोई और भी त्योहार हो तो वो कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं। इवन शादी ब्याह पे भी ये चीजें हमें देखने को मिलती हैं। तो अब मैं ये कह दूं कि भाई हमारे कल्चर में ये है, या कोई कोई दूसरे मजहब वाला कह दे कि ये तो ईद वाले दिन कुछ ड्रिंक करते हैं या कुछ ऐसा करते हैं, इसका मतलब ये है ईद हो, शबरात हो, होली हो, दिवाली हो, अगर कुछ गलत करता है तो वो उसको पर्सनली देखना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि ये इनके त्यौहार में कुछ ऐसी चीज शामिल है। मेरे ख्याल से ये हमें ये चीज सोचने की जरूरत है कि अगर हम एक उंगली किसी की तरफ करेंगे तो चार उंगलियां, तीन उंगलियां हमारी तरफ भी आएंगी।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और हमारी पूरी India is Bharat की टीम की तरफ से हमारे पूरे परिवार यानी कि हमारे हर एक सब्सक्राइबर को दीपावली की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.